Paytm automatic fix deposit cancel कैसे करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है पेटीएम पर फिक्स डिपॉजिट ऑटो रिन्यूअल बंद कैसे कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको जो है ऑटोमेटिक फिक्स डिपॉजिट कैंसिल करना है तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर क्या प्रोसेस होगा, क्या चीज़ फॉलो करना चाहिए, यही मैं आपको बताने वाला हूँ। एक सही गाइडेंस मैं आपको इस वीडियो पे देना चाहता हूँ, ठीक है। जो कि दोस्तों अगर आपको फिक्स डिपॉजिट जो है कैंसिल करना है ऑटो रिन्यूअल का, तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना चाहिए, कैसे आपको जो है बंद करना होगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं बिना देर के हुए। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर पेटीएम को एक बार ओपन करते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों आपने ऑटो रिन्यूअल एफडी करवा रखा है अपना पेटीएम पर, तो आप दोस्तों यहाँ पर उसको बंद करने के लिए आपका बैंक विजिट करना होगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों जो पैसा जा रहा है वो आपके बैंक से जा रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कब जाना होगा बैंक? दोस्तों आपको तब बैंक जाना होगा जब आपका एफडी रिन्यू होने वाला है, ठीक है। मान लीजिए महीना ख़त्म होने वाला है और एफडी रिन्यू होने वाला है, तो उस वक्त आपको जाना चाहिए बैंक के अंदर पे और उस वक्त जाके ही आप स्टॉप करवा सकते हैं। स्टॉप करने से दोस्तों फ्री में ऐसा कुछ नहीं होगा, आपको उसके लिए पेनल्टी वगैरह लगेगा, ठीक है। तो अगर आपको एफडी जो है ऑटो रिन्यूअल का जो है बंद करवाना है तो आपको पेनल्टी के साथ स्टॉप करना होगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको नियर बाय बैंक विजिट करना ही पड़ेगा, या फिर आप किसी भी एजेंट को पहचानते हैं बैंक के अंदर पे, आपके बैंक, ठीक है। मान लीजिए आप भी एक्सिस बैंक यूज़ कर रहे हैं तो उनके एजेंट को फ़ोन कीजिए और उनको बताइए कि आपको जो है बंद करवाना है, ठीक है, ऑटो रिन्यूअल एफडी को। तो बंद तो होगा। अगर मान लीजिए आपको बैंक पे बुला लेते हैं तो आपको जाना पड़ेगा और बैंक जाके ही आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करना होगा, क्योंकि दोस्तों ये जो है आपके बैंक से पैसा जो है ऑटोमेटिक कटने वाला है, ठीक है, एफडी के लिए। तो आपको बैंक जाना है। तो अगर आपको स्टॉप करना है तो यही तरीका आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये एक बिल्कुल लीगल तरीका है, सही तरीका है एफडी ऑटो रिन्यूअल को स्टॉप करना चाहते हैं तो आप इसको फॉलो कीजिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.